Hello students, welcome to my channel Commerce World. आज हम Game Theory का एक टॉपिक करने जा रहे हैं, the principle of dominance rule in game theory. हमें पता है कि हमें theory मार्क्स में dominance rule आ जाता है कि इसको डिटेल में बताओ और इसका प्रैक्टिकल भी आता है। तो प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से तो होप आपने तैयारी कर ली होगी, बट अगर यही question theoretical point of view से आता है तो हमें कैसे करना है वो हम देखते हैं इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, तो प्रिंसिपल ऑफ dominance rule होता क्या है? प्रिंसिपल ऑफ dominance rule एक फंडामेंटल कंसेप्ट है Game Theory का, मतलब ये Game Theory में यूज़ होता है जो हेल्प करता है लोगों की Decision-making में। जो ऐसी सिचुएशन में अगर किसी को डिसीजन लेना है कि जब उन्हें चॉइसेस को क्या है कंसीडर करना है, स्ट्रेटजीज़ को क्या है कंसीडर करना है अदर प्लेयर के भी। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको कोई भी डिसीजन लेना है ऐसी सिचुएशन में जहाँ पे आपको सामने वाले की भी क्या देखनी है, स्ट्रेटजीज़ देखनी है, ठीक है, और उस Strategy को देखते हुए चॉइस लेनी है, तो आप क्या लगाओगे, तो आप क्या है dominance rule लगा सकते हो। तो फॉर एग्जांपल कि आपको क्या है ए, कोई अपना मूव चलना है पर आपको सामने वाले की भी Strategy देखनी है, ठीक है, और सामने वाली Strategy, सामने वाले की Strategy देख के आपको क्या है कोई ना कोई डिसीजन लेना है, तो क्या करोगे आप dominance rule वहाँ लगा सकते हो Game Theory का। इट्स जस्ट that ये बताता है कि when you are playing a game और मेकिंग अ डिसीजन, मतलब जब आप क्या है गेम खेल रहे हो या फिर रियल वर्ल्ड में कोई डिसीजन ले रहे हो, तो आप कुछ ऑप्शंस को क्या कर सकते हो, एलिमिनेट कर सकते हो, बिकॉज उनका कुछ वो ही नहीं बनता, मतलब वो ना आपके डिसीजन को बल्कि रॉस बना सकते हैं और गलत बना सकते हैं, ठीक है, तो वो यूजलेस होते हैं, तो आप क्या उनको पहले ही एलिमिनेट कर दो। तो अगर मैं dominance rule का एक वन मीनिंग में आपको बताना चाहूँ तो इसका मतलब है एलिमिनेट करना सर्टेन ऑप्शंस को, because they are clearly lost, वो आपको साफ साफ दिख रहे हैं कि ये आपको कोई भी फ़ायदा नहीं कराने वाले हैं, ठीक है। अदर अपने मतलब फॉर एग्जांपल आपके पास चार स्ट्रेटजीज है ना, तो आपको पता है कि चार स्ट्रेटजीज में दो तो यूजलेस ही है, ठीक है, मुझे बाकी दो पे ध्यान देना है, तो उन दो को तो पहले ही काट दो, ठीक है। No matter what the other player do, आपको ये नहीं देखना कि सामने वाला क्या करेगा, ठीक है, क्या पता सामने वाला आपको बताए ही ना कि भाई हाँ उसको ये है कि आप यही दो को क्या करो, इन्हीं दो में उलझे रहो और वो उसका फ़ायदा उठा ले, तो आपको ये नहीं देखना सामने वाला क्या कर रहा है, आपको सिर्फ ये देखना है कि बाकी जो आ, कुछ सर्टेन होती हैं जो चीज़ें उनको क्या करो, आप सर्टेन स्ट्रेटजीज़ को या सर्टेन ऑप्शंस को क्या कर दो, एलिमिनेट कर दो। दिस सिंप्लीफाइड Decision-making, ये क्या आपको हेल्प करता है कि आपके पास जो चार ऑप्शंस थे ना जो आपको कंफ्यूज कर रहे थे, उसमें से आपने क्या है दो तो हटाई दी, तो आपके पास अब क्या है सिर्फ दो हैं, आपको उसमें से देखना है। तो इसने आपकी Decision-making में हेल्प की और आपका नैरो डाउन कर दिया बेस्ट चॉइस को, मतलब चार में से ढूंढना था, अब वो सिर्फ चार से हटके क्या हो गए, सिर्फ दो हो गए हैं, ठीक है। तो होप आपको dominance rule का क्या है मतलब समझ आया हो। The principle of dominance rule in game theory is a concept used to help simplify com-, uh, complex strategies. जो dominance rule है इसे तब यूज़ किया जाता है जब हमें क्या है अपनी स्ट्रेटजीज, जो बहुत सारी कॉम्प्लेक्स स्ट्रेटजीज है उनको क्या है सिंप्लीफाई करना है गेम सिचुएशन में। It focus on identify the best strategy, ये क्या है हमारी वो चार पांच स्ट्रेटजीज में से बेस्ट स्ट्रेटजीज हमें बताता है और कंसिडर करता है कि कौन सी Strategy है जो आपके पास अवेलेबल है और कौन सी Strategy है जो आपको नहीं देखनी है, ठीक है। वो कंपेयर करता है, आप इसमें क्या करते हो दो तीन स्ट्रेटजीज को कंपेयर करते हो और जो आपको लगता है कि ये यूजलेस है उन्हें क्या करते हो आप एलिमिनेट करते रहते हो, ठीक है, करते जाते हो। Strategy is dominant if it is always a better choice. एक Strategy को डोमिनेंट Strategy कब बोलते हैं, देखो आपने इसमें Dominance rule लगा रहे हो, मतलब कि जो डोमिनेंट Strategy है ना उसको क्या कर रहे हो, चूज़ कर रहे हो। तो असर्ट, एक Strategy को कब बोलेंगे कि वो डोमिनेट Strategy है, जब वो क्या है आपको दूसरे के कंपेरेबल में क्या दे, बेटर चॉइस दे, ठीक है, regardless of what the other player do. और आपको ये नहीं देखना कि सामने वाला क्या कर रहा है। The dominance rule in game theory is a decision-making principle. ये क्या है, एक DecisionMaking प्रिंसिपल है जो आपको क्या है DecisionMaking में हेल्प करता है। ये सिंप्लीफाई कर देता है कॉम्प्लेक्स स्ट्रेटजीज को गेम में, ठीक है। ये आइडेंटिफाई करता है और एलिमिनेट कर देता है ऐसी स्ट्रेटजीज को जो क्लियरली बता रही है कि इन्फीरियर है ये, ठीक है, आपके लिए मतलब ये यूजलेस ही है, ठीक है। और आप ये नहीं देखोगे इसमें कि भाई सामने वाला क्या कर रहा है, बस आपको अपने से मतलब होना चाहिए। In other word it allow a player, अगर हम शॉर्ट वे में बोले तो ये आपको क्या अलाउ कर रहा है फोकस करने में बेस्ट ऑप्शन को सिर्फ, ठीक है। आपको बाकी जो यूजलेस Strategy है उनको पहले ही हटा दो, ठीक है, क्योंकि वो आपका डिसीजन खराब करेंगे, आपको कंफ्यूज ही करने वाली है, ठीक है। आपको DecisionMaking में क्या कर दिया इसने, हेल्प कर दिया, आपका जो कंफ्यूजन स्टेट था वो क्या है कम कर दिया, जो वाइड था वो नैरो कर दिया, ठीक है, और आप क्या आप इसको मैनेज कर सकते हो। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं कि कुछ कंसाइज एक्सप्लेनेशन Dominance rule की कि इसमें क्या है डोमिनेट स्ट्रेटजीज को क्या किया जाता है, प्रेफर किया जाता है। Game Theory में डोमिनेट Strategy तब बोली जाती है जब क्या है वो आपको बेस्ट चॉइस दे रही है, ठीक है, रिगार्डलेस आपको ये नहीं देखना सामने वाला क्या कर रहा है, बस आपको उससे बेटर रिजल्ट मिलना चाहिए, आपको उससे बेटर आउटकम मिलना चाहिए। Then elimination of dominated strategy, once a dominate strategy is identify, अगर आपको एक डोमिनेटेड Strategy आइडेंटिफाई हो जाती है फॉर अ प्लेयर, ठीक है, द Dominance rule suggested that, तो Dominance rule लगाना है आपको। अब वो क्या सजेस्ट करता है that they should eliminate all other strategies that are ROS, तो आपको बाकी सारी क्या है स्ट्रेटजीज को हटा देना है जो क्या है रॉस है, जो आपको खराब करेगी और डोमिनेटेड है, ठीक है, बाय देयर डोमिनेटेड Strategy. फिर सिंप्लीफाइड DecisionMaking, इससे क्या होगा आपका जो एलिमिनेशन डोमिनेट Strategy, अगर आपने एलिमिनेट, एलिमिनेट कर दिया डोमिनेटेड Strategy को, ठीक है, player can simplify their decisions, तो उसने प्लेयर क्या करेगा सिंप्लीफाई, मतलब उसको सिंपल हो गया कि वो DecisionMaking प्रोसेस कर सकता है, ठीक है, और फोकस कर सकता है उन स्ट्रेटजीज में ट्रूली जो उसके लिए क्या है मैटर है। This often lead to more straightforward and clear decision, इससे क्या आप स्ट्रेट फॉरवर्ड और क्लियर डिसीजन ले सकते हो। अब यहाँ क्या बोल रहे हैं, it is important to note that dominance rule may not always be applicable. अब ये भी नहीं है कि ज़रूरी हर जगह Dominance rule लगी जाए, बहुत सी ऐसी सिचुएशन है जहाँ पे Dominance rule नहीं लगता, वहाँ पे आपको अदर रूल्स लगाने पड़ते हैं, ठीक है। ये डिपेंड होता है कि स्पेसिफिक गेम कौन सी है, ठीक है, उसको एनालाइज करना पड़ेगा देन लगाना पड़ेगा। Some games do not have dominate strategies, कुछ गेम में डोमिनेट Strategy नहीं होती है, ठीक है, किसी भी प्लेयर के लिए, एंड इस केसेस में क्या है आपको यहाँ पे ये हेल्प नहीं करता DecisionMaking में, फिर आपको किसी दूसरी Strategy की तरफ जाना पड़ता है। जो ये प्रिंसिपल ऑफ Dominance है ये हेल्प करता है आपको, help to reveal the strategy clarity in terms of highlighting the best choice. ये क्या आपको बेस्ट चॉइस बता देता है कि क्या क्या है, but it does not guarantee that the outcome will always be optimal. पर ये आपको गारंटी नहीं दे रहा कि जो आप उससे निकालोगे आंसर वो ऑप्टिमल ही होगा। In some cases even when player follow their dominate strategy, कुछ केसेस में तो देखा गया है कि अगर डोमिनेट Strategy को फॉलो भी किया जाता है तो फिर भी क्या जो रिजल्ट है वो स्टिल अनऑप्टिमल आ सकते हैं, ठीक है, इक्विलिब्रियम आउटकम नहीं मिलता आपको। It's serve as a valuable tool, हाँ ये आपको सर्व करता है एक वैल्यूएबल टूल, ठीक है, जो कि आपको समझने में और सिंप्लीफाई कर देता है आपका StrategicDecision-making को, ठीक है, पर स्टिल आपको क्या कहीं ना कहीं इस चीज़ से भी फेस करना पड़ेगा अगर कुछ मतलब ऐसी प्रॉब्लम है जहाँ पे क्या Dominance rule लग ही नहीं रहा।
अब जैसे एग्जाम्पल है द इन्वेस्टमेंट डायलेमा। अब क्या है यहाँ पे हम इन्वेस्ट, ये देख लेते हैं, एग्जाम्पल देख लेते हैं इन्वेस्टमेंट डायलेमा का। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल है कि दो फ्रेंड है अलाइस और बॉब, वो कंसीडर कर रहे हैं दो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी, उनके सामने दो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है, ऑप्शन ए और ऑप्शन बी, ठीक है। ऑप्शन ए भी अपॉर्चुनिटी है उनके पास, ऑप्शन बी भी उनके पास अपॉर्चुनिटी है, जहाँ पे क्या है उनको एक हज़ार क्या इन्वेस्ट करने हैं and they want to choose the option, उनको क्या है उनमें से कोई एक ऑप्शन चूज़ करना है और ऐसा ऑप्शन चूज़ करना है जिससे क्या उनको मैक्सिमाइज रिटर्न आ सके और उनके पास एक हज़ार है इन्वेस्ट करने के लिए। If both Alice and Bob choose option A, अगर ये दोनों ऑप्शन ए को चूज़ कर लेते हैं दे विल ईच रिसीव 500 रिटर्न, ठीक है। तो अगर ए को वो रिसीव कर रहे हैं तो ए को अगर चूज़ कर रहे हैं तो 500 रिटर्न होगा, अगर दोनों ने बी को चूज़ कर लिया तो 700 रिटर्न होने वाला है, ठीक है। और एक और कंडीशन है, if Alice choose option A, अगर अलाइस क्या करता है, ये ए को चूज़ करता है और बॉब क्या करता है बी को चूज़ करता है, या फिर इसका उल्टा हो जाता है, वो बी को करेगा वो ए को करेगा, तो the one who choose option B, तो जिसने बी को चूज़ किया है वो 800 रिटर्न लेगा, ठीक है। ये भी एक कंडीशन है। And the one who choose A, और अगर ए को चूज़ किया तो उसको कुछ भी नहीं मिलने वाला। तो ये कंडीशन है। अब देखते हैं कि इसमें क्या Dominance rule कैसे लगेगा। Now let's apply the principle of dominance. पहला स्टेप हमारा क्या होगा कि आइडेंटिफाई करना है क्या हमारे पास डोमिनेट Strategy है। जैसे अलाइस ढूँढने की कोशिश करेगा, अलाइस देखेगा, for Alice if Bob choose option A, अगर चूज बॉब क्या करता है चूज करता है option A, Alice best move is to choose option B. तो अलाइस का बेस्ट मूव क्या होगा कि वो ऑप्शन बी को चूज करे because it give her higher return, क्योंकि वो क्या है उसको हायर रिटर्न देगा, ठीक है। If Bob choose option B, पर अगर बॉब बी को ले लेता है तो अलाइस का बेस्ट मूव क्या होगा, still to choose option B, पर अलाइस भी क्या चाहेगा बी को ही लेना फॉर द सेम रीजन, ठीक है, इसी रीजन से कि भाई ज़्यादा मिल रहा है उसमें, ठीक है। So Alice dominate strategy is to choose B, तो भाई अलाइस ने तो सीधा सीधा बोल दिया मैं बी लूँगा। अगर ए जो ऑप्शन मतलब जो ये है बॉब है, अगर वो ए लेता है तो भी मैं बी लूँगा, अगर जो बॉब है वो बी को ही चुनता है फिर भी मैं ए ए ही लूँगा। तो वो अपने उसको पता लग गया मेरा यहाँ फ़ायदा है, तो उसने क्या है डोमिनेट Strategy को चूज़ कर लिया। और अगर बॉब के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो if Alice choose option A, अगर वो कह रहा है कि अगर अलाइस क्या कर लेता है ऑप्शन ए को लेता है, Bob best move is to choose A, Bob भी क्या करेगा ए को लेगा because it give him a higher return, because वो इस केस में उसको क्या मिल रहा है 500 मिल रहा है। इफ अलाइस चूज बी, पर अगर अलाइस बी को चूज कर लेते तो बॉब का, अ, बेस्ट क्या होगा कि उसको क्या है फिर भी ए ही लेना है, ठीक है। तो उसको भी उसका क्या है डोमिनेट Strategy मिल गई ए। अब अगर इसमें एनालाइज करें रिजल्ट हुआ क्या, तो since Alice dominate strategy is to choose B and Bob dominate strategy is choose to A, they will both choose their dominate strategy. तो वो अपनी क्या डोमिनेट Strategy को चूज करेंगे। This lead to outcome where Alice choose, uh, choose option B and Bob choose option A. तो इसका आउटकम क्या आएगा? In this example the principle of dominance help both Alice. तो इसमें क्या हुआ, ए और बी दोनों को हेल्प की प्रिंसिपल ऑफ Dominance ने कि कैसे क्लियर डिसीजन लिया जाए। Alice invest in option B, Alice ने क्या किया इन्वेस्ट किया ऑप्शन बी में, Bob invest option A, Bob ने इन्वेस्ट किया ऑप्शन ए में, and they both secure the best possible outcome. उन्होंने क्या किया बेस्ट पॉसिबल आउटकम अपना क्या कर लिया सिक्योर कर लिया अपने डोमिनेट Strategy को देखते हुए। This is simplified way of making decision. ये क्या है एक सिंपल वे है कि आप डिसीजन ले सकते हो कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में वेयर जहाँ पे क्या हर एक प्लेयर क्या है कंसीडर करता है कि भाई उसको बेस्ट देखना है, नो मैटर कि सामने वाला क्या मूव कर रहा है। देखो यहाँ पे भी क्या हुआ था, अगर वो ए ले रहा है तब भी उसको ए ही चाहिए, वो सामने वाले की नहीं देख रहा था उसको क्या लेना है, है ना। तो होप आपको आज का वीडियो पसंद आया हो, जिसमें हमने क्या है Dominance rule या Dominance rule को क्या है अच्छे से कर लिया है कि अगर theory पॉइंट ऑफ व्यू में आएगा तो इतना कंटेंट आपको लिख के आना ही पड़ेगा। एग्जाम्पल आप अकॉर्डिंग टू अपने बुक के अंदर से भी दे सकते हो, कोई भी Dominance rule का एक क्वेश्चन उठा के समझ सकते हो कि अगर आपको आता है, ठीक है, या फिर अगर छोटा सा उठा के अगर आपको सॉल्व करना आता है तो वो भी बेटर है अगर दोगे। अदरवाइज़ क्या है theory पॉइंट ऑफ व्यू से तो इतना ही बनता है, वरना फिर वही बात हो जाएगी कि अगर हम उसका क्वेश्चन बुक से उठाएंगे तो वो तो वही हो गया कि क्वेश्चन ही सॉल्व करो। तो यहाँ पे ये ऐसा था इन्वेस्टमेंट डिलेमा कैसे वो किया है, तो आप इस एग्जाम्पल को भी पुट ऑन कर सकते हो, बट जितना कंटेंट Dominance rule का दिया हुआ है उतना तो आपको करके ही आना है, और साथ के साथ ही अगर एग्जाम्पल दोगे तो भी ठीक हो जाएगा। तो आप अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, और बाकी operation research की theory के जितने भी important क्वेश्चंस बनते हैं हमने उनके भी क्या है लाइन वाइज कर रहे हैं। फर्स्ट सेकंड थर्ड चैप्टर हो गया हमारा, हम Game Theory का स्टार्ट कर रहे हैं और आगे भी क्वेश्चंस करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब।